नमस्कार दोस्तों, सुना है INDIA गठबंधन के एक फैसले के बाद देश के कई न्यूज चैनलों में खलबली मच गई है। खलबली INDIA गठबंधन के उस फैसले के बाद मची है जिसमें यह तय किया गया है कि गठबंधन के नेता किसी ऐसे एंकर के शो में या कार्यक्रम में नहीं जाएंगे जो बीजेपी से सेटिंग करके विपक्ष के खिलाफ एजेंडा चलाते हैं, हर रोज सांप्रदायिक बहसें करते हैं, हिंदू मुस्लिम के एजेंडे में विपक्ष को फंसाने की साजिश रचते हैं और बीजेपी के नैरेटिव का हिस्सा बनकर देश को मुख्य मुद्दे से भटकाते हैं। INDIA गठबंधन की तरफ से ऐसे anchors की लिस्ट बनाकर उनके कार्यक्रमों के बहिष्कार का ऐलान कर दिया गया है। अपने आप में बड़ा फैसला है और यकीनन इस देश में पहली बार ऐसा फैसला किसी मोर्चे ने किया है। कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा की तरफ से Twitter पर दोपहर तीन बजकर छियालीस मिनट पर एक लिस्ट जारी की गई है और यह जानकारी दी गई है। पवन खेड़ा ने Twitter पर लिखा है कि INDIA गठबंधन की मीडिया कमेटी ने आज वर्चुअल मीटिंग में यह तय किया कि इन चौदह anchors के शोज और इवेंट में गठबंधन का कोई नुमाइंदा हिस्सा नहीं लेगा। इस लिस्ट में कई चैनलों के चर्चित चेहरों के नाम हैं। स्क्रीन पर चेहरे आप देख रहे हैं। इन चेहरों में sudhir chaudhary भी हैं, रूबिका लियाकत भी हैं, नविका कुमार भी हैं, अदिति त्यागी भी हैं, amishdevgan भी हैं, आनंद नरसिम्हन भी हैं, सुशांत सिन्हा भी हैं, amanchopra भी हैं। इन सबको लेकर कुल चौदह नाम। जाहिर है इसके बाद चैनलों में बवाल मच गया है। कुछ चैनलों में इंटरनल मीटिंग्स का दौर शुरू हो गया है। कुछ चैनलों में चिंता इस बात की है कि INDIA गठबंधन के इस फैसले का असर कहीं उनके व्यावसायिक हितों को नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा, कहीं इसका असर विज्ञापनों पर तो नहीं होगा। INDIA गठबंधन की सरकारों वाले राज्यों की तरफ से कहीं उनके चैनलों के विज्ञापनों को रोकने का तो फैसला नहीं हो जाएगा आने वाले दिनों में, क्योंकि गठबंधन के कुछ दलों का मानना है कि अगर विपक्ष के खिलाफ चैनलों के एंकर का रवैया ऐसे anchors का नहीं बदला तो उन्हें ऐसा फैसला भी करना चाहिए। बीजेपी अध्यक्ष jp nadda, BJP IT cell के मुखिया अमित मालवीय, बीजेपी के तमाम प्रवक्ता और बीजेपी की पूरी मशीनरी गठबंधन के इस फैसले को पत्रकारिता पर हमला और अभिव्यक्ति की आजादी पर हमला बताने में जुट गई है। बीजेपी नेता उन तमाम anchors को कवर फायर देने में जुट गए जिनकी तस्वीरें स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, जो बीते पांच, सात, आठ या नौ सालों से एंकर होकर भी अंडर कवर एजेंट की तरह बीजेपी के लिए काम करते रहे। इनमें से कई के बारे में ऐसा कहा जाता है, कुछ को बीजेपी के स्लीपर सेल का हिस्सा भी कहा जाता है। जवाब अब गठबंधन के नेताओं की तरफ से भी आ रहा है। कश्मीर में चार जांबाजों की शहादत के बाद जश्न मनाते प्रधानमंत्री Modi, गृहमंत्री Amit Shah, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और बीजेपी अध्यक्ष jp nadda से एक भी सवाल पूछने की हिम्मत नहीं जुटा पाने वाले चेहरे एंकर विपक्ष के इस फैसले को मीडिया पर हमला बताने में जुट गए। शहीद परिवारों की चीख पुकार जिसे अनसुना करके प्रधानमंत्री Modi कल देर शाम फूलों की बारिश के बीच मेगा इवेंट में अपना महिमा मंडन कराते रहे, चैनलों पर ऐसे लाइव दिखते रहे। शहीद परिवारों की आवाजें, चीखें दम तोड़ती रही। किसी एंकर ने सवाल नहीं पूछा, न कल न आज। किसी एंकर ने यह सवाल नहीं उठाया कि सरकार इतनी संवेदनहीन कैसे हो सकती है। अब तक पीएम Modi की चुप्पी और उनके रवैये पर एक भी सवाल नहीं पूछने वाले एंकर अब ज्ञान दे रहे हैं कि विपक्ष मुश्किल सवालों से डर गया है, इसलिए ऐसा फैसला किया है। मैं चुनौती देकर कहूंगा कि हमेशा Rahul Gandhi, tejashwiyadav, mamatabanerjee, Arvind Kejriwal या उद्धव ठाकरे या विपक्ष के किसी नेता को घेरने वाले किसी भी एंकर में अगर दम है तो एक बार पीएम Modi से ऐसी तस्वीरों के बारे में पूछ ले और ऐसी तस्वीरें दिखाकर पूछे। एक बार आज अपने किसी शो में पूछकर दिखाए कि Modi जी, सेना के कर्नल, मेजर, जम्मू कश्मीर के डीएसपी की शहादत के बाद उनके बिलखते परिजनों की चीखों की परवाह किए बगैर आप जश्न में कैसे शामिल होते रहे। कोई एंकर Modi और शाह से एक बार पूछ कर तो दिखा दे, है हिम्मत किसी में पूछने की? ये तस्वीरें कल की है। या हिम्मत और सवालों वाली सारी पत्रकारिता Rahul Gandhi को देखकर ही जगती है। कभी नहीं लगता कि BJP photos of the day कह के उसी शहादत के दिन ये तस्वीरें जारी करती है। Modi को देखते ही आपकी पत्रकारिता जमीन पर लेट जाती है। Modi को देखते ही मन में भक्ति का भाव उमड़ जाता है। Modi से सवाल पूछने में जुबान साथ नहीं देती है। जिनकी सवा नौ साल से सरकार है उनसे कोई सवाल नहीं, ऐसे मौकों पर भी उनके लिए आपके हाथों में आरती के थाल है और विपक्ष के लिए सवालों की मिसाइल है। बाकी सब है हिंदू मुस्लिम वाला एजेंडा तो है जिसमें विपक्ष को हमेशा फंसाए रहना है, है ना? यही तो बात। इसलिए मैं कह रहा हूं सारे anchors से जिन्हें लगता है पत्रकारिता पर हमला है, आज हिम्मत करके अपने शो में शहीदों के लिए सही एक सवाल प्रधानमंत्री Modi से पूछकर दिखा दीजिए। दिखा दीजिए कि आपके भीतर पत्रकारिता का इतना छोटा टुकड़ा भी सलामत है। और अगर Modi से यह सवाल पूछ नहीं सकते तो पत्रकारिता की आड़ में नाटक करना बंद कर दीजिए। बहरहाल मैं तो यही कहूंगा, देर आए दुरुस्त आए।
अगर Modi भक्ति में आकंठ डूबे चाटुकार एंकर नहीं सुधरते, अगर उनका मकसद ही सिर्फ और सिर्फ विपक्ष को टारगेट करना है, तो फिर विपक्ष को भी हक है कि वो तय करे कि किससे बात करेंगे और किससे नहीं करेंगे। यह विपक्ष अपने हिसाब से अपने पक्ष में तो कोई फैसला ले सकता है। अगर चापलूसी के लेप में आपाद मस्तक लिपटे एंकर Modi को खुश करने के लिए दिन रात अपने काम में जुटे रहते हैं, Modi चालीसा करते करते विपक्ष के खिलाफ सुपारी लेकर टूट पड़ते हैं, तो क्यों न विपक्ष ये तय करे कि हमें आपसे बात नहीं करनी है, आपको अपने चैनल पर अपने शो में जो बकना है बकते रहिए, हम आपकी बकवास सुनने और उसका हिस्सा बनने आपके कार्यक्रम में नहीं आएंगे। यही सोचकर विपक्षी दलों के गठबंधन ने बड़ा फैसला किया है, चौदह anchors के बहिष्कार का फैसला। प्राइवेट चैनलों के सरकारी anchors अब विपक्ष के इस फैसले को अभिव्यक्ति की आजादी के खिलाफ और देश के लोकतंत्र के खिलाफ खतरनाक फैसला घोषित करने की तैयारी कर रहे हैं। शुरुआत sudhir chaudhary साहब ने कर दी है, वही चिप वाले चौधरी साहब, ये वाले जिन्हें 2000 के चिप में, 2000 के नोट में चिप मिल गए थे, जो जमीन के 100 फीट या 100 मीटर नीचे से भी Modi जी को सिग्नल भेज सकते थे। चिप वाले चौधरी साहब ने कल अपने शो में INDIA गठबंधन के फैसले के बारे में लंबा लेक्चर दिया। क्या कहा और जो कहा वो कहने के लिए कितनी मोटी चमड़ी चाहिए, ये बताने से पहले मैं आपको आज ये बता दूं, डिस्क्लेमर, कि उन्हें आज न तो मैं जेल रिटर्न कहूंगा, न तिहाड़ रिटर्न कहूंगा, न ही ब्लैकमेल करने वाला वसूली चौधरी कहूंगा, जो कई लोग सोशल मीडिया पर आज भी लिख रहे हैं, बोल रहे हैं और चौधरी साहब लगातार ट्रेंड भी कर रहे हैं। मैं पूरे मान सम्मान के साथ उनकी बात आपको सुनाते हुए अपनी बात कहूंगा, फैसला आपको करना है। अब सुनिए कि sudhir chaudhary जी ने कल क्या कहा और उसके बाद कुछ आगे की भी बात कि अगर आज ये लोग नैतिकता की बात कर रहे हैं, भाषण दे रहे हैं, लेक्चर दे रहे हैं, इनकी हकीकत क्या है। आगे पहले सुनिए चौधरी साहब को।
विपक्ष के INDIA गठबंधन ने हमारे देश के ऐसे मीडिया और न्यूज anchors के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है जो उनसे उनके मनपसंद और फ्रेंडली सवाल नहीं पूछते, जो उनका खुलकर प्रचार नहीं करते। और ये एक ऐसा बहिष्कार है जिसने हमारे देश में पत्रकारिता के एक नए युग की शुरुआत कर दी है। ये वो युग है जिसमें मुश्किल सवाल पूछने वाले न्यूज anchors और पत्रकारों को अपने खिलाफ बताकर उनका बहिष्कार किया जाएगा और ये सब कुछ लोकतंत्र और संविधान को बचाने के नाम पर हो रहा है। और विपक्ष की उन पार्टियों द्वारा ऐसा किया जा रहा है जो कहती तो ये है कि सवाल पूछने वाला पत्रकार ही स्वतंत्र पत्रकारिता की बुनियाद होता है, लेकिन कोई न्यूज एंकर अगर इन पार्टी के नेताओं से मुश्किल सवाल पूछ लेता है तो ये पार्टियां उनके बहिष्कार का ऐलान तुरंत कर देती हैं।
अब सुनिए जरा और बेशर्मी देखिए, इसलिए मैंने कहा यह सब कहने के लिए ऑन एयर आकर मोटी चमड़ी चाहिए। चौधरी साहब ने कहा कि विपक्ष के मोर्चे ने ऐसे एंकर के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है जो उनसे फ्रेंडली सवाल नहीं पूछते, उनका प्रचार नहीं करते।
फ्रेंडली सवाल नहीं पूछते, प्रचार नहीं करते, तो आप कर क्या रहे हैं? और आप जैसे दर्जनों वो चेहरे कर क्या रहे हैं बीते नौ सालों से? कितने सवाल आपने मुश्किल सवाल पूछे प्रधानमंत्री Modi से, Amit Shah से, yogi adityanath से? कितने सवाल पूछे, कितनी बार इंटरव्यू में आपने वो सवाल पूछे जो नौ साल में उनसे पूछे जाने चाहिए, जिनके सत्ता देश में है? पूछे क्या? उनसे फ्रेंडली रहे, उनसे लारा लप्पा वाला रिश्ता रहे आपका, उनके सामने आप बिछ जाएं, और उसके बाद सारे सवाल, सारी मिसाइलें विपक्ष के लिए हैं आपके पास, विपक्ष को ट्रैप में फंसाने के लिए। और अब लेक्चर दे रहे हैं। विपक्ष को यह भी अधिकार नहीं है कि वो तय करे कि आपसे बात नहीं करेंगे। शुरुआत एनडीटीवी से हुई थी, जब रवीश के शो में 2014 के बाद बीजेपी नेताओं ने उनका बहिष्कार किया था, जाना बंद कर दिया था रवीश कुमार के शो में 2014-15 के बाद ही तुरंत, क्योंकि रवीश कुमार वो सवाल पूछते थे जो सत्ता पक्ष नहीं सुनना चाहती थी। और सत्ता किसकी थी? तब तो किसी ने नहीं कहा कि लोकतंत्र पर खतरा है, अभिव्यक्ति की आजादी पर खतरा है। sudhir chaudhary ने और कुछ बोला है, और बताऊंगा क्या वो सवाल थे जो 24 घंटे में मीडिया को पूछना चाहिए था। Modi से, Amit Shah से, राजनाथ सिंह से, jp nadda से, किसी ने नहीं पूछा। उन सवालों पर भी आएंगे। एक ये, दूसरा एक और टुकड़ा है।
इस बैठक में एक ऐसा फैसला लिया गया है जो फैसला इस देश के लिए बहुत खतरनाक है, इस देश के लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक है और अभिव्यक्ति की आजादी के लिए और मीडिया के लिए बहुत खतरनाक है। और ये जो फैसला आज विपक्ष के INDIA गठबंधन ने लिया है, ये एक खतरनाक युग की शुरुआत करता है।
इन्होंने कहा कि ये बहुत ही खतरनाक फैसला है, देश के लिए खतरनाक है, लोकतंत्र के लिए खतरनाक है, मीडिया के लिए खतरनाक है, और ये फैसला है खतरनाक युग की शुरुआत है। लोकतंत्र, मीडिया, अभिव्यक्ति की आजादी, बात कौन कर रहा है? अतीत क्या है इनका? कितनी फर्जी खबरें दिखाई है? अभी अभी एफआईआर हुई है कर्नाटक सरकार ने संगीन धाराओं में कैसे गलत खबर दिखाई, कैसे कर्नाटक में सब्सिडी की खबर में आधी छिप बात छिपाकर आधा बताकर, और कैसे हिंदुत्व के पुरोधा बनते हुए खबर दिखाई और वहां सांप्रदायिक ध्रुवीकरण की कोशिश की। और अभी कुछ दिन पहले बुलंदशहर में जब एक मंदिर पर हुए हमले में मुसलमानों को एक तरह से जिम्मेदार बताने की कोशिश की, बाद में पता चला कि चार या पांच जो पकड़े गए हिंदू थे। लेकिन अभिव्यक्ति की आजादी की बात कर रहे हैं। हर रोज इनके चैनल पर इनकी बात सुनिए, आपको पता चलेगा कि अभिव्यक्ति की आजादी के इनके लिए मायने क्या है, प्रधानमंत्री Modi इनके लिए क्या है और विपक्ष कैसे इनका दुश्मन है। लेकिन आज सबको चिंता हो रही है और इस चिंता में बहुत सारे लोग शामिल होंगे। एक और वीडियो है, ये सब कल रात का शो है।
तो सब ग्रुप है मीडिया पर जो बनाया जाएगा, ये ऐसे तमाम न्यूज anchors की लिस्ट बनाएगा, ऐसे तमाम पत्रकारों की लिस्ट बनाएगा जो INDIA गठबंधन से उसके मनपसंद सवाल नहीं पूछते, जो INDIA गठबंधन से मुश्किल सवाल पूछते हैं, जो INDIA गठबंधन का अंध प्रचार नहीं करते, ऐसे ऐसे anchors की एक लिस्ट बनाई जाएगी। और इन न्यूज anchors का और इन पत्रकारों का INDIA गठबंधन की सारी पार्टियां और उनके नेता बहिष्कार करेंगे। वो उनके टीवी शोज में नहीं जाएंगे, उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं बुलाया जाएगा और उनके साथ कोई इंटरव्यू भी नहीं किया जाएगा।
अब ये बार बार sudhir chaudhary कल कह रहे थे कि INDIA गठबंधन ऐसे पत्रकारों का बहिष्कार करेगा जो उनसे मुश्किल सवाल पूछते हैं, जो उनसे फ्रेंडली सवाल नहीं पूछते। मैं ये पूछना चाहूंगा, दर्शक के नाते, नागरिक के नाते नाते सवा नौ साल से देश में बीजेपी की सरकार है, प्रधानमंत्री Modi की सरकार है। yogi adityanath की सरकार के भी पांच साल पूरे हुए, चुनाव हो गए, अब बाईस से अभी तेईस में हम छह, साढ़े छह साल yogi adityanath की सरकार के हो गए। इनसे पूछना चाहिए कि सवा नौ साल में प्रधानमंत्री Modi से और साढ़े छह साल सब में, लगभग साढ़े छह साल होने जा रहे हैं, साढ़े छह साल में कितने सवाल योगी और Modi से पूछे गए। और सवालों की लंबी लिस्ट मैं दे देता हूं। और जब, जब ये इन्होंने, इन्होंने या इन जैसे लोगों ने इंटरव्यू किए हैं प्रधानमंत्री Modi के, तो इंटरव्यू में क्या सवाल पूछे गए, कैसे सवाल पूछे गए, आप थकते क्यों नहीं हैं, आप टॉनिक कौन सा लेते हैं, कविता भी लिखते हैं क्या, इस तरह के सवाल। और उसी में प्रधानमंत्री Modi का मुस्कुराते हुए जवाब, और उन सवाल और जवाब के बीच जो फ्रेंडली दोस्ताना दिखता है उसका एक वीडियो अभी तीन दिन चार दिन पहले भी आया था, जी ट्वेंटी समिट के बाद कोई डिनर के दौरान कैसे पत्रकार लोग प्रधानमंत्री Modi को घेर कर खड़े हैं। एक पत्रकार लिख रहा है प्रधानमंत्री जी मेरा भी शो देखते हैं, और उसके बाद आज आप कह रहे हैं अभिव्यक्ति की आजादी, पत्रकार और मुश्किल सवाल। अरे मुश्किल सवाल आपके सिलेबस में है ही नहीं, है तो सिर्फ विपक्ष के लिए। आप एक बार कोई मुश्किल सवाल दिखा दीजिए मिस्टर चौधरी, एक सवाल दिखा दीजिए जो बीते सवा नौ साल में उनसे पूछा है जो दो बार देश के प्रधानमंत्री बने हैं। एक मुश्किल सवाल दिखा दीजिए जो उनसे पूछा है जिन्होंने दर्जनों वायदे किए थे जो वायदे आज तक पूरे नहीं हुए। एक मुश्किल सवाल दिखा दीजिए जो amit shah और योगी से आपने पूछे होंगे। मुश्किल सवाल की बात कर रहे हैं, अभिव्यक्ति की आजादी की बात कर रहे हैं, लोकतंत्र पर खतरे की बात कर रहे हैं, देश पर खतरे की बात कर रहे हैं, खतरनाक फैसले की बात कर रहे हैं, मीडिया के लिए खतरनाक है, ये सब बात कर रहे हैं। आप कर रहे हैं, हक है आपको। पता नहीं देश को गिरेबान में कभी झांकते नहीं है, क्या बोल रहे हैं आप, क्या करते हैं, रात को शो में क्या करते हैं। लेकिन चलिए एक आपको हम एक सब्जेक्ट बताते हैं और आज आप पूछ कर दिखा दीजिए sudhir chaudhary साहब, आपको लगता है ना कि आप अभिव्यक्ति की आजादी के पक्षधर हैं और आप चाहते हैं एक मुश्किल सवाल नेताओं से पूछे जाएं, तो मैं आज आपको एक सवाल देता हूं मिस्टर sudhir chaudhary, आप में हिम्मत है तो यह सवाल पूछिए, लेकिन पूछिएगा सीधे प्रधानमंत्री Modi से। सवाल क्या है? तस्वीरें कुछ दिखा देता हूं, इससे आपको सवाल का अंदाजा हो जाएगा। वैसे आप इतने मासूम और भोले तो हैं नहीं, आपको पता है क्या सवाल पूछे जाने चाहिए। ये तस्वीरें कल की हैं जब प्रधानमंत्री Modi बीजेपी मुख्यालय पहुंचे थे, पूरे तामझाम के साथ फूलों की बारिश हो रही थी। प्रधानमंत्री Modi का किस तरह से भव्य स्वागत किया गया था, फूलों पर चल रहे थे, ऊपर से फूल बरस रहे बरस रहे थे और प्रधानमंत्री Modi कितने खुश थे। लेकिन जब ये तस्वीरें आ रही थी उसी समय ये तस्वीर भी आ रही थी जब कश्मीर में जो वहां एक डीएसपी जो शहीद हुए, जिनके साथ बाकी तीन लोग शहीद हुए, सेना के दो अधिकारी और एक जवान, उस डीएसपी के परिवार में कैसा मातम का माहौल था, चीख पुकार थी, शोर था, आंसू था, मातम था। और ठीक उसी वक्त प्रधानमंत्री का यह चेहरा, जवानों की शहादत पर राजनीति कर चुके प्रधानमंत्री Modi, 2019 में वोट मांग चुके प्रधानमंत्री Modi, बीजेपी के रैलियों में जवानों की शहादत की तस्वीरें पोस्टर लगाकर वोट मांग चुके प्रधानमंत्री Modi, कल क्या कर रहे थे? शहीदों के परिवारों की चीखों के बीच, फूलों की बारिश के बीच इस तरह से स्वागत सत्कार महिमा मंडन का हिस्सा बने हुए थे। तो आज sudhir chaudhary जी दिखा दीजिए पत्रकारिता, आप पत्रकारिता करके आज रात दिखा दीजिए, मैं चुनौती देता हूं। आप पूछिए कि प्रधानमंत्री Modi जी जिस दिन शहादत हुई चार जवानों की, जिसमें तीन अधिकारी हैं, उस शहादत के दिन आप कैसे फूलों की बारिश के बीच इस तरह से बीजेपी मुख्यालय में गए, ये गुलाब देकर एक दूसरे का जिस तरह से ये किया जा रहा है, गुलाब कबूल कर रहे हैं, जिसमें रक्षा मंत्री भी हैं, जिसमें गृह मंत्री भी हैं। आज आप पूछ दीजिए प्रधानमंत्री से ये तस्वीरें दिखाइए स्क्रीन पर, sudhir chaudhary चुनौती देता हूं, और ये तस्वीरें दिखाकर आप पूछिए कि प्रधानमंत्री, ये रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, ये गृह मंत्री Amit Shah जी, ये कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री हैं येदियुरप्पा, और ये प्रधानमंत्री जी हैं, ये jp nadda जी हैं, रक्षा मंत्री, सबको आप पहचानते होंगे। आप आज आप पूछ दीजिए sudhir chaudhary जी कि जब कल शहादत हुई और शहादत के बाद शहीद के परिवारों में मातम मन रहा था, उनकी कहीं चिता जलाने की तैयारी हो रही होगी, कहीं अर्थी को कंधा देने की तैयारी हो रही होगी, कहीं घर में जैसे कश्मीर में जो जेएनके में जो मारे गए डीएसपी, उनका एक बेटा शायद एक साल का है, तीन साल पहले शादी हुई, बहत्तर चौहत्तर साल के उनके पिता कल आए थे जनाजे से पहले, ताबूत में बंद अपने बेटे के जिस्म को फूल अर्पित कर रहे थे। ठीक उसी वक्त की ये तस्वीरें हैं। वो बहत्तर सत्तर साल के पिता लड़खड़ाते हुए अपने बेटे के जनाजे से पहले ताबूत के पास पहुंचे थे। तब ये जश्न मनाया जा रहा था। पूछेंगे सवाल इन सबसे, है हिम्मत आप में? आप मुश्किल सवाल पूछना चाहते हैं ना sudhir chaudhary, आप कठिन सवाल पूछना चाहते हैं ना, आप अभिव्यक्ति की आजादी के पक्षधर हैं ना, और आप मानते हैं कि सवाल पूछे जाने चाहिए, जो आपने कल के शो में कहा, फिर, फिर कहेंगे आप। इनसे पूछिए ना, है हिम्मत, पूछ कर दिखाइए। और पूछिए कि कल जब ये जम्मू कश्मीर से ऐसी तस्वीरें आई, जब शहादत की तस्वीरें आई, जब कल जवानों की शहादत हुई, तब बीजेपी की तरफ से ये देर रात को ये फोटो ट्वीट किया गया, फोटोज ऑफ the day.
ट्रेजेडी ऑफ द डे तो ये था, चार जवानों की शहादत देश की हिफाजत के लिए, चीख पुकार मातम। लेकिन ये तस्वीर बीजेपी ट्वीट करती है जिसमें जश्न का माहौल है। इन सबसे पूछेंगे सवाल। ये कुछ तस्वीर मैंने लगा दी, आप पहचानते तो हैंगे। इनसे पूछेंगे सवाल, इनसे पूछेंगे सवाल, इनसे पूछेंगे सवाल। इनमें से किसी से सवाल पूछ लीजिए sudhir chaudhary, और आप अगर सवाल पूछ लेंगे आज तो मान लूंगा कि आप पत्रकारिता करते हैं, लेकिन इनमें से किसी से तस्वीर लगाकर अपने चैनल पर, क्योंकि हमने इस देश में वो पत्रकारिता 2014 के पहले की है और वो पत्रकारिता देखी है। आप भी चश्मदीद होंगे जब 2014 के पहले मनमोहन सिंह की तस्वीरें चैनलों पर लगाकर सीधे मनमोहन सिंह से सवाल पूछे जाते थे, क्योंकि प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह थे। 11, 12, 13, 14 वो दौर देखा है। हर चैनल पर प्रधानमंत्री Modi से, माफ करें, प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से इतने सवाल उनकी तस्वीर लगाकर पूछे गए थे। किसी को कोई डर नहीं था, कोई परेशान नहीं था, कोई लगता नहीं था कि वो मनमोहन सिंह से सवाल पूछना देश विरोधी होना है। सवाल सबने पूछे, लेकिन आप सवा नौ साल से और आप जैसे वो एंकर, क्या आप में इतना भी नहीं लगता, इतनी गैरत अपने भीतर, वो जमीर कहीं जिंदा ही नहीं होती, लगता नहीं कि इनसे सवाल पूछा जाना चाहिए। और ये मैं आज उन तमाम एंकर से कह रहा हूं जिनके, जिन्होंने कल की ये तस्वीरें देखी है, उन तमाम में फिर से एक बार दिखाऊं दर्शकों के लिए भी, जिन्होंने ये तस्वीरें देखी है, ये तस्वीर शर्मनाक है, बेशर्मी का इजहार है। और आज प्रधानमंत्री Modi फिर चुनावी सभाओं में है, मध्य प्रदेश में भी और छत्तीसगढ़ में भी। तस्वीरें सुबह से कुछ चैनल पर दिख रही है, जो चार शहादत हुई है उनके परिजन, उनके परिवार किस हाल में है। और उन्हीं तस्वीरों के बीच कुछ चैनल पर वो तस्वीर दिख रही है जो प्रधानमंत्री Modi एमपी और राजस्थान, एमपी और छत्तीसगढ़ में वैसे ही मुस्कुराते हुए, हाथ हिलाते हुए, स्वागत करते हुए, फूलों के बीच, जश्न के बीच, चुनावी सभाओं की तरह सभाओं में शामिल होते हुए। सवाल पूछेंगे आप उनसे, और पूछा जाना चाहिए कि नहीं, मैं ये भी पूछता हूं sudhir chaudhary आपसे और बाकी लोगों से, क्या आपको लगता है कि यह सवाल प्रधानमंत्री Modi से, amit shah से नहीं पूछा जाना चाहिए? अगर आपको लगता है नहीं पूछा जाना चाहिए तो यह भी कहिए कि यह क्यों पूछा जाना चाहिए। अगर चार शहादत हो गई तो उनमें प्रधानमंत्री या रक्षा मंत्री का क्या मतलब है? वो तो ऐसे जश्न मनाते रहना चाहिए। लेकिन Rahul Gandhi, किसी भी ऐसे मौके पर अगर Rahul Gandhi से कोई गलती हो जाए तो पूरी रिसर्च टीम आपकी और आप जैसे दर्जनों एंकर की पूरी रिसर्च टीम Rahul Gandhi पर नजर रखती है, Rahul Gandhi के हर बयान पर नजर रखती है, Rahul Gandhi की जुबान से निकले हर वाक्य पर नजर रखती है कि Rahul Gandhi ने कहीं गलती की नहीं, नहीं की तब भी फेक न्यूज चला है Rahul Gandhi के बारे में भी भारत जोड़ो यात्रा के दौरान 3-4 बार शायद माफी कई लोगों ने मांगी, आपने भी एक बार गलती की है, लेकिन वहां तो नजर होती है।
फ्रेम बाय फ्रेम, तो ये भी तो देख रहे होंगे कि Modi जी क्या कर रहे थे। बहरहाल मैं जानता हूं कि ये आपके सिलेबस से बाहर की बात है, लेकिन नाराजगी विपक्ष के नेताओं में है, विपक्षी दलों में है, और वो नाराजगी का हक है, क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके साथ नाइंसाफी हो रही है। उन्हें लगता है कि सत्ता पक्ष के से मिली भगत की वजह से, सत्ता पक्ष से सेटिंग की वजह से आप विपक्ष को टारगेट करते हैं, बुलडोज करने की साजिश रचते हैं, देश में माहौल खराब करते हैं। बार बार हर बार जरूरी मुद्दे, महंगाई, बेरोजगारी से लेकर वादों से जुड़े मुद्दे जो बीजेपी सरकार ने, Modi ने किए, उन वादों से लोगों को भटकाने के लिए, ताकि उधर ध्यान न जाए, चाहे महंगाई हो, चाहे तेल हो, डीजल हो, गैस सिलेंडर हो, कुछ भी हो। इसलिए हिंदू मुसलमान करो, इसलिए सब्सिडी योजना में भी हिंदू को कुछ नहीं मिला ये बोलते हुए एजेंडा सेट कर दो, कहो कि देख लो कर्नाटक के हिंदुओं, तुम अपने को कोस रहे होगे कि तुम हिंदू या बहुसंख्यक में क्यों जन्म लिया तुमने, तुम मुस्लिम क्यों नहीं हो। ये उकसाने वाली हरकत sudhir chaudhary और जो भी करते हैं, क्या वो पत्रकारिता है? क्या लगता है ये सही है? लेकिन ये भी देखिए कि कांग्रेस की सरकार के समय या 2014 के समय ये सवाल पूछ तो लेते थे, चैनलों पर मनमोहन सिंह की तस्वीरें तो दिखाकर हर रोज पूछा जाता था, वो arnabgoswami उस दौर के सुपरस्टार थे और बहुत सारे लोग थे। लेकिन एक बार sudhir chaudhary जी, आपने भी हिम्मत तो की, हिम्मत की स्मृति ईरानी से पूछने की। सरकार से आपके रिश्ते, प्रधानमंत्री Modi से आपकी निकटता जग जाहिर है। उसके बाद भी स्मृति ईरानी से आपने टमाटर पर एक सवाल पूछ लिया, जो सवाल भी मामूली सवाल था, पूछा ही जाना चाहिए। जवाब क्या दिया था स्मृति ईरानी ने? आपके जेल जाने का जिक्र कर दिया था। तो सोचिए जरा कि कैसी सरकार है, सोचिए जरा कि कैसी सरकार है और कैसे मंत्री हैं जो आपके सवाल को भी नहीं झेल सकती हैं, और जो बहुत हल्का सवाल था, फ्रेंडली सवाल था, दरअसल फ्रेंडली सवाल का जवाब उन्होंने आप पर हमला करके दिया कि आप जेल क्यों गए थे, और आप चाहते हैं कि आप विपक्ष की तरफ सवालों की मिसाइल दागें, उन्हें अपने ट्रैप में फंसाएं, सिर्फ उन्हें निशाने पर लाएं, बीजेपी का एजेंडा चलाएं, और उसके बाद विपक्ष कुछ कहे भी नहीं। वो होता है ना, हम आह भी भरते हैं तो हो जाते हैं बदनाम। मतलब विपक्ष ने अगर यह तय किया कि हम आपके ट्रैप में नहीं फंसेंगे, हम आपके पास नहीं आएंगे, हम आपसे बात नहीं करेंगे, तो भी मुश्किल है। तो ये सारे सवाल दर्शक के नाते आप भी सोचिएगा। एक बाइट मैं एक बयान दिखाता हूं जो मनोज झा ने कहा इसी मुद्दे पर, जरा सुनिए।
इस बात की कल जब हमारे जवानों की शहादत हुई, वो विजुअल्स हम देख रहे थे, हम जश्न का विजुअल्स देख रहे थे बीजेपी हेडक्वार्टर से, लाल गुलाब का जश्न मनाया जा रहा था। मैं समझता हूं कि it could have waited, आप एक दिन इंतजार कर लेते, दो दिन इंतजार कर लेते, वो दोनों विजुअल्स ये देश एक साथ देख रहा था। प्रधानमंत्री जी के अपने मानदंड पर भी मुझे कष्ट है। पुलवामा में आपने कहा कि आपको देर से पता चला, यहाँ तो सुबह से सबको सब कुछ पता चल रहा। तो इसलिए ये सोशल मीडिया, क्रिकेट विकेट मेरे लिए बेमानी है। मेरे लिए महत्वपूर्ण है कि मेरे देश के प्रधानमंत्री और उनकी पार्टी जश्न मना रहे थे, जबकि 29 दिन का एक बच्चा अपने पिता को खो चुका था। ये, ये इन छवियों के साथ ये देश सांस नहीं लेगा।
सुन लिया आपने, 29 दिन का एक बच्चा अपने पिता को खो चुका था। सेना के दो वरिष्ठ अधिकारी, एक जवान एक डीएसपी शहीद हुआ और उसके बाद जश्न की तस्वीरें आती रही, हर चैनल पर चलती रही। किसी में हिम्मत नहीं है कि वो मामूली ढंग से भी, हल्के ढंग से भी सवाल पूछे, और तो और फ्रेंडली सवाल पूछ ले। और sudhir chaudhary, आप कहते हैं कि विपक्ष को मुश्किल सवाल पसंद नहीं है। अरे मुश्किल सवाल एक तो पूछ के दिखाओ, सवा नौ साल में एक दिखा दो कि ये मुश्किल सवाल पूछे हैं प्रधानमंत्री Modi से या amit shah से। अब क्या हुआ, जो विपक्ष की तरफ से जो कल खबर आई, उसी खबर के बाद संजय सिंह ने ट्वीट किया, आम आदमी पार्टी के नेता, ऐसे न्यूज एंकर जो समाज में नफरत और हिंसा का जहर घोल रहे हैं, हमारे राष्ट्र के साथ घोर पाप कर रहे हैं। INDIA गठबंधन द्वारा Modi के इशारों पर नाचने वाले एंकर का बहिष्कार योग्य बहिष्कार बहिष्कार स्वागत योग्य कदम है। वैसे पवन खेड़ा ने वैसे कुछ दिन पहले ही 7 सितंबर को ही लिखा था, प्रिय anchors, यदि आपके किसी शो में संघ विचारक, प्रचारक आदि राजनीतिक विश्लेषक बनकर बैठेंगे तो हम भी राजनीतिक विश्लेषक भेजेंगे। अगर आपको स्वीकार्य नहीं है तो ऐसे किसी शो में कांग्रेस भाग नहीं लगी। इसमें होता क्या है कि 5-10 ऐसे लोग हैं जो हैं दरअसल संघ के, लेकिन उनके नाम के नीचे लिखा रहता है राजनीतिक विश्लेषक। तो विश्लेषक का लबादा ओढ़कर, नकाब ओढ़कर वो दरअसल संघ के लिए बैटिंग करते हैं या बीजेपी और Modi जी की शान में कसीदे पढ़ते हैं। तो एक संघ का वो विश्लेषक हो गया जो लबादा जिसने राजनीतिक विश्लेषक का ओढ़ रखा, संघ का प्रचारक या विचारक मान लीजिए, प्रचारक नहीं, संघ का समर्थक विचारक जो भी है। एक एंकर हो गया, एक बीजेपी का नेता हो गया, एक कोई और एनडीए के घटक का हो गया। तो चार बनाम एक की लड़ाई होती है और हर बार हिंदू मुस्लिम या वैसा नैरेटिव। उसी के लिए लिखा था प्रियंका चतुर्वेदी जो उद्धव गुट की सेना की सांसद है, उन्होंने लिखा, yes boycott the hate peddlers and agenda bearers in the media, they are nothing but HMVs of the, HMV मतलब his master's voice of the government, the Rwanda radio of this day and age. ये प्रियंका चतुर्वेदी ने लिखा और इस तरह से सबने माना कि ये बहिष्कार इस वक्त की जरूरत है। अब बात आती है कि ये sudhir chaudhary ने जैसे कहा कि मीडिया कैसे खतरे के दौर से है और मीडिया पर कैसे हमला है और मुश्किल सवाल कैसे पूछते हैं। ये मुश्किल सवालों की लिस्ट में कई बार ये ऐसे स्क्रीनशॉट दिखाता रहता हूं। ये सब वो लोग हैं, जैसे चोपड़ा साहब हैं, amanchopra नाम है इनका, कितने मुश्किल सवाल पूछते हैं और कैसे डिबेट करते हैं, ये बानगी है, इस पर कई बार बात कर चुका हूं। सिर्फ हिंदू मुसलमान, सिर्फ हिंदू मुसलमान, सिर्फ हिंदू मुसलमान, योगी की चापलूसी, Modi की चापलूसी, amit shah की चापलूसी और विपक्ष को हर रोज निशाने पर रखना, यही इनकी पूरी पत्रकारिता है। और ऐसे एक नहीं, ऐसे कई चेहरे हैं जो चैनलों पर हैं। ये भी चोपड़ा साहब है, आप शो के नाम आप सब लोग जानते हैं, ये amishdevgan भी हैं, इनका भी नाम है उस लिस्ट में, सुना है हमने। कुख्यात हिंदू सॉफ्ट टारगेट, कौन बनाना चाहता वर्चस्व, हिंदू होंगे अल्पसंख्यक, इसी तरह के शो इन लोग करते हैं।
योगी Modi हटे तो बचना मुश्किल, बाबर गैंग एक्टिव है, हिंदू मुस्लिम फसाद का सियासी जिहाद, मदरसों पर बाबा ने खोला तीसरा नेत्र, दो हज़ार सैंतालीस की डेट, भारत इस्लामिक राष्ट्र, हिंदू सॉफ्ट टारगेट, यही है amishdevgan। और ऐसे तमाम चेहरे जो लगातार, अगर हिंदू होंगे अल्पसंख्यक, भगवाए हिंद से होगा गजवाए हिंद, हिंदू हिंदू डरता है क्या? ये कौन सी पत्रकारिता कर रहे हो रोज भाई? और अगर यही कर रहे हो और इसी तरह के शो में, इसी तरह के कार्यक्रम में बुलाकर किसी विपक्ष के नेता को आपको पंचिंग बैग बनाना है और उन्हें अपने ट्रैप में फंसाना है, तो फिर क्यों नहीं वो तय करें कि भाई नहीं आना चाहते आपके शो में, भाई हम नहीं चाहते आपसे बहस करना। ये उनका हक है कि आप गर्दन पकड़कर घसीट के लाओगे। और मैं आपसे सवाल पूछता हूं, मैं करना चाहता हूं मान लो योगी से इंटरव्यू, बीजेपी के दर्जनों नेता का इंटरव्यू करना चाहता हूं, मुझे पता है वो नहीं देंगे, क्योंकि उन्हें लगता है कि वो जो मुश्किल सवाल जो आप नहीं पूछते चौधरी साहब, वो मैं पूछ लूंगा। तो ये तो स्थिति है। तो ये इसको आप उस क्या कहते हैं, उस लिफाफे में बंद मत करिए और लिफाफे के ऊपर अभिव्यक्ति की आज़ादी और मीडिया पर खतरा मत लिखिए। ये भी कुछ चेहरे हैं, ज़्यादातर इसमें वही amanchopra और amishdevgan का भी है। sudhir chaudhary ने भी जिहाद के कई रूप निकाले हैं, आर्थिक जिहाद और ज़मीन जिहाद, शिक्षा जिहाद, पीड़ित जिहाद, फलना जिहाद, फलना जिहाद, जनसंख्या। और एक सज्जन ये, ये दिख गए अभी, एक सज्जन ये, ये भी महान पत्रकार है। अब बताइए ऐसे लोगों को, और उसके बाद आप पत्रकारिता पर हमला कहेंगे, इस सुदर्शन के मालिक हैं, इनका काम ही एकमात्र है मुसलमानों को टारगेट करो, हिंदुत्ववादी ताकतों का साथ दो, हिंदू मुस्लिम एजेंडे में रोज तीली लगाओ और रोज यह बताने की कोशिश करो कि कैसे देश में हिंदू खतरे में है और कैसे देश में इस्लाम जो है हिंदू के लिए कितना खतरा बनता जा रहा है, यही रोज करो। और उसके बाद ये कहेंगे ये पत्रकार है, ये संपादक है, इनके चैनल पर लोगों को आना चाहिए, क्यों नहीं बैन लगना चाहिए। हर रोज ये शख्स या ऐसे बहुत सारे लोग इसी तरह का काम करते हैं, जिसके लिए मैंने कहा कि विपक्ष का ये एक कल की बैठक की आ, का प्रेस नोट है जिसमें वही लिखा गया था, कोऑर्डिनेशन कमेटी ने जो फैसला किया और जितने नेता उस कोऑर्डिनेशन कमेटी में थे उनकी लिस्ट है। ये बैठक की तस्वीर अब दिखाने का कोई खास मतलब नहीं। अब ये तस्वीर है INDIA मोर्चे की, मैंने इसलिए रखा इसमें कि ग्यारह मुख्यमंत्री हैं इसमें, और यही चिंता है कि कहीं ग्यारह राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने यह फैसला कर लिया कि ऐसे मोर्चे, ये फैसला कर लिया कि ऐसे anchors के शो में हम अपने नेताओं को नहीं भेजेंगे, लेकिन उसके साथ अगर ये फैसला कर लिया कि हम उन चैनलों को विज्ञापन भी नहीं देंगे तो समझिए क्या होगा। यही डर है। Arvind Kejriwal हैं, mamatabanerjee हैं, नीतीश कुमार हैं, जहां भी ग्यारह राज्यों में स्टालिन हैं, जिन जिन राज्यों में विपक्ष की सरकारें हैं, तो ये चिंता चैनलों के भीतर है। बहरहाल अब आगे क्या होता है देखेंगे, लेकिन उम्मीद है कि sudhir chaudhary मेरी बातों को अन्यथा ना लेंगे और आज रात अपने ब्लैक एंड व्हाइट शो में, जिसमें कई बार या अक्सर ब्लैक ज्यादा व्हाइट कम होता है, आज व्हाइट ज्यादा होगा ब्लैक कम होगा, और बिना मिलावट के sudhir chaudhary इन लोगों से, इन तीन से सवाल पूछेंगे कि ये तस्वीरें ऐसी क्यों दिखी जिसमें प्रधानमंत्री Modi के सामने कतार लगकर ये सब गुलाब देते हुए दिखे उस समय जब शहीदों के परिवारों में मातम, चीख पुकार और कोहराम था। और आज भी प्रधानमंत्री Modi चुनाव प्रचार में क्यों गए, एक बार पूछिएगा। हिम्मत करिए, थोड़ी हिम्मत करिए, जैसे आपने स्मृति ईरानी में थोड़ी हिम्मत कर ली थी, टमाटर तक तो पहुंच गए थे, गैस सिलेंडर तक पहुंचना था उस दिन। हालांकि टमाटर पे ही अगर इतनी लाल हो गई कि आपको जेल बता दिया, सिलेंडर पर पहुंचते तो पता नहीं स्मृति ईरानी क्या करती, उठ भी सकती थी, खड़ी हो सकती थी। लेकिन एक बार हिम्मत दिखा दीजिए sudhir chaudhary. आज आप पूछिए इन सबसे कि शहादत के बाद चीख पुकार को अनसुना करके और उसके बाद आप क्यों ऐसी तस्वीरों में दिख रहे हैं। और तो और, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं कुछ देर पहले तक इन सब ने मुंह नहीं खोला है, Twitter पर भी कुछ नहीं लिखा है, दो शब्द, ये भी पूछिएगा। शहादत के 24 घंटे बाद भी इनकी जुबान नहीं खुली है, क्यों, ये जरूर पूछिएगा। या यहां भी उम्मीद करते हैं कि Rahul Gandhi ही इस पर निंदा करें, तो Rahul Gandhi कर चुके हैं, कांग्रेस निंदा कर चुकी है, श्रद्धांजलि दे चुकी है, आतंकवाद के खिलाफ बयान दे चुकी है कांग्रेस, Rahul Gandhi भी दे चुके हैं। कुछ जिम्मेदारी इनकी भी तय करिए। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं। sudhir chaudhary जी, पत्रकारिता पर बहुत बड़ा खतरा नहीं है, बस आप पत्रकारिता धर्म निभा लीजिए आज। नमस्कार।